पूलपूर में लोकसभा उपचुनाओं के नतीजे आ चुके हैं और अब प्रत्याशित रहा बीजेपी के लिए क्योंकि बीजेपी लगातार दावे कर रहे थी कि उनकी दोनों सीटे हैं और वो बनी रहेंगी हमाई साथ डिप्टी सीम केश्व परसाद मौरिया जी हैं जो की फूलपूर से ही सांसत थे उनके ये सीट छोड़ने के बाद ही फूलपूर में उपचुनाओं हुए हैं जिम्मेवारी थी केश्व परसाद जी मौरिया के उपर सर कैसे देख रहे हैं इन नतीजों को आपको लगता है कि ये बड़ा आप रत्याशित हो गया आपके लिए अहां के मद्दाताओं में और जो हमारा समर्थक मद्दाता तो उसका अति विश्वास था कि निश्यत भाजवा तो जीती रही है हम नहीं जाएंगे उट डालने तो क्या फरक पड़ेगा दो तीन कारण थे इसकी समीच्छा करेंगे और जो कमी रही है उसको सुधार और 2029 के चुनाओं में विजय प्राप्त करने की रणीती बनाएंगे और बनी नरेंद मुदी जी के नित्तित में फिर से केंद्रवे सरकार बने इसके लिए जो आवशक कदम होगा चाहे वो संगठन के अस्तर पर चाहे सरकार के अस्तर पर उठाए जाएगा आपको यह लगता है कहीं आपको महसूस हुआ जिस दिन पोलिंग खत्म हुई कि बहुत कम मद्दान हो गया यह नुकसान कर सकता है हाँ नहीं मुझे उत्तरी वे कम मद्दान होने की बात मुझे चिंतित कर रही थी लेकिन जहां हम फूलपूर में सुराओं में और फाफा मोग में जहां पिछड गये थे वहां इसी उम्मीद नहीं थी कि हम पीछे रहेंगे हम यह मानते थे कि मुझे 50-50 जार के अंतर से ग्रामिड सीटों पे बढ़त मिली थी हो सकता है पचीश से मिले 15 से मिले 10 से मिले या बराबर बराबर रहे और सहर की सीट से हम जो लीड करेंगे उसके अंतर से जीतेंगे लेकिन यह उम्मीद नहीं थी लेकिन जनता ने जो भी जनादेश दिया है और सपा बसपा का गड़बंधन होना और सपा के मतों का सपा में बसपा के मतों का ट्रांसफर होना यहां भी एक बड़ा कारण रहा है मुझे यह भी उम्मीद नहीं थी कि बसपा का ओट सपा के ल नहीं होगा लेकिन वो ट्रांसफर हुआ और इसके कारण से हमें पराजय का सामना करना पड़ा और जिन मद्दाताओं ने चाहे वा फुलपुलोग सभा में चाहे गुरगपुलोग सभा में भारती जनता पार्टी का समर्थन किया है उन सब का हिरदय से धन्यवाद जिन कारक कंताओं लोगों सबसे बड़ी ताकत थी मायकar करता लोगों को घरों से निकालके बूत तक नहीं ला पाए तखी यह सही है कि हम कार वोगप सारी तलास हैंगे ज Carne निकालने के भी प्रयास हुए कारकरत्हों होने महीनद भी की लिकिन उस लेविल में मत दाता जितना 2014-2017 में निकला था, उतना नहीं निकला है और अभी कितने ओट मिले हैं, किस बूथ पे मिले हैं, कम किस बूथ पे हमें जेदा मिले हैं किस बूथ पे क्या कमी रहे हैं, हम बूथ हुआई समीच्छा करेंगे इसकी वज़े जो लोग कह रहे हैं कि कारकरता नाराज है क्योंकि उसकी सुनी नहीं जा रही है सांसदों के यहां जा रहे हैं, विधायकों के यहां जा रहे हैं, मंत्रियों के यहां जा रहे हैं, साशन में जा रहे हैं कहीं कोई सुनवाई नहीं रहे, कारकरता हतास हुआ है। बिहार में महागडबंदन की तर्च पर एक बड़ा कारनामा कर सकता है। बिहार में महागडबंदन की तर्च पर एक बड़ा कर सकता है। लेकिन एक साल के बाद ही जनता नाराज हो गई है। इसको इस रूप में इसलिए कहूँगा कि लेने का भी से नहीं है। क्योंकि जैसे मैं फूलपुर की बात करूँ, टोटल आरतीस प्रतिसत मद्दान हुआ। और 62 प्रतिसत मद्दाता अपने मताधिकार का प्रयोग नहीं किया। यह हमारे लिए चिंता कभी से है। जब मताधिकार का प्रयोग सभी मद्दाता करते हैं, तो परणाम उसके अलग भी हो सकते हैं या असपष्ट है। कि अगर अधिक मद्दान होता तो जो हमारा अंतर है लगवग 69,000 का क्युल फूल पूल लोग सभा का तो सहर उतना पाटने में सच्छा मैं। तो यह जो समिश्या है कार करता की चाहे नाराजगी का भी से हो चाहे जनता का भाजपा के लिए उटना देने का भी से हो या बूत मिलेविल के मनेजमेंट का भी से हो चाहे सरकार के माध्यम से जन प्रतिजियों के माध्यम से जो समिश्या तोरित हल करने का रास्ता निकाल मुझे अभी में कह रहा हूं कि मुझे नतीजे बिफरीद होंगे इसकी मुझे उमीद नहीं थी लेकिन नतीजे बिफरीद भी हो सकते यही है लोकतंत्र और यही जनता का जनादेश इसी को कहते हैं ओट यानि मद्दान जो गुपनी होता है और अब मता अधिकार का ने आदेश दे दिया है डिप्टी सीम हमारे साथ थे उन्होंने सुकार किया हार को अपनी और कहा कि 2019 के चुनाव में इसके खास फरक नहीं हुए जो कमिया है उनको आगे दूर की जाएंगी कैमरामन धीरश के साथ अभी शेक पांडे भारसमाचार लखना हूँ